स्टूडेंट्स, आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं CBSE बोर्ड क्लास 10 का लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड पूरी कंप्लीटली इंग्लिश का Sample paper. ये जो पूरी Sample paper है ये मैं आपको इस वीडियो में पूरी कंप्लीट बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपका जो क्वेश्चन है कहाँ से आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है, लैंग्वेज सब्जेक्ट है इंग्लिश। और इंग्लिश में आपको एक चीज़ अच्छी तरीके से मालूम है कि इंग्लिश में अगर आप लोग अच्छी तरीके से थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत कर लेते हैं तो यहाँ पे आपके मार्क्स आ जाएंगे। और ये सिर्फ इंग्लिश के मार्क्स नहीं होंगे, आपके ओवरऑल परसेंटेज को इंक्रीज करेगा, 80 परसेंटेज को 90 तक इंक्रीज करेगा और 90 टू 100 तक ले जाएगा। यानी कि बात करें तो ये परसेंटेज बढ़ाने में आपका काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो यहाँ पे बस आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सा जो पार्ट है जिसमें आपको इंग्लिश का पेपर जो है किस तरीके से प्रैक्टिस करनी है, कौन कौन से लेटर आपको करने हैं, कई सारे जो इंपॉर्टेंट ग्रामर्स हैं उन्हें किस तरीके से करना है, कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखिए इंग्लिश का पेपर जो है पार्ट ए और पार्ट बी में बांटा गया है। पार्ट ए जो है 40 मार्क्स का है और पार्ट बी आपका 40 मार्क्स है और टोटल आपका ये थ्योरी का पेपर 80 मार्क्स का है, जैसे कि आपको पता होगा, जिसमें 20 मार्क्स आपका इंटरनल असेसमेंट जो स्कूल से मिलेंगे और आपका टोटल 100 मार्क्स इस तरीके से बनेगा। पार्ट ए में देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यहाँ पे बात करें तो पैसेज होगा, तो जिसमें पैसेज जो है स्टूडेंट्स के लिए, आप पैसेज का देखिए एक और तरीका आपको ये है कि पैसेज में स्टूडेंट्स का एक शिकायत रहती है हमेशा कि पैसेज में उन्हें ज़्यादा टाइम लग जाते हैं, पेपर का मोस्ट ऑफ द टाइम उन्हें पैसेज में क्वेश्चंस को ही सर्च करने में लग जाते हैं। तो इसके लिए आपको बेहतर यही कहा जाएगा कि आप लोग जो है पैसेज की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, क्योंकि इस बार पैसेज में कई सारे ऑप्शंस भी देखने को मिलेंगे। यानी कि आपको बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्पफुल हो जाएगा इस बार। लेकिन आपको ये याद रखना है कि पैसेज की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप पैसेज में स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। तो पैसेज की बात देखिए, यानी कि पैसेज जो है मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के लिए ईजीएस्ट पार्ट होता है इंग्लिश का। बाद यहाँ पे देखिए ग्रामर, जो ग्रामर आपका है 10 मार्क्स का है, तो 10 मार्क्स यहाँ पे भी आपको पूरी कंप्लीटली गेन करने के लिए आप लोग पूरी अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा से ज़्यादा Sample paper करिए। ये Sample paper को पूरी अच्छी तरीके से आप लोग कर लीजिए, क्योंकि ये Sample paper आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है और लेटेस्ट पैटर्न और रिड्यूस सिलेबस के मुताबिक होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए लेटर आया है, लेटर की बात करें, ये जो मेन पार्ट होता है यहाँ से पेपर आपका स्टार्ट होता है। यहाँ से आपको 40 मार्क्स जो है पार्ट बी पेपर का, इंग्लिश का पेपर का पार्ट बी शुरू होता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग क्वेश्चंस की तैयारी कर रहे हैं और वही क्वेश्चंस के दौरान जो है जस्ट आपको किसी भी क्वेश्चंस में डाउट आ जाता है तो जस्ट क्लिक अ फोटो आप अपने डाउट को सोल्यूशन पा सकते हैं। यानी अनअकैडमी लेके आया है एक नया फीचर जिसमें जस्ट क्लिक अ फोटो अपने डाउट की सोल्यूशन पा सकते हैं। स्टूडेंट्स, अनअकैडमी परचेज कर रहा है अनअकैडमी स्कॉलरशिप असेसमेंट टेस्ट जो पूरी तरीके से फ्री होने वाली है और साथ ही साथ आपको मौका मिलेगा अनअकैडमी का स्कॉलरशिप वर्थ 1 करोड़ का स्कॉलरशिप जीतने का। पूरी कंप्लीट जानिए, जो बेस्ट इंपॉर्टेंट जो है अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है। पूरी कंप्लीटली सेपरेट टेस्ट आपका जो होगा संडे को टेस्ट होने जा रहा है और आपको टेंथ एंड इलेवन दोनों ही क्लासेस के लिए होने वाले हैं। अटेम्प्ट आप लाइव करेंगे और साथ साथ आपको डिटेल एनालाइज जो है आपको टेस्ट के बाद देखने को मिलेगा और साथ ही साथ पूरी कंप्लीटली यहाँ पे आपको हेल्प की जाएगी। पूरी कंप्लीट जो आपका टारगेट जो है 2023 में टारगेट आपका जो क्लास 10 स्टूडेंट्स का जब जेई का होगा और इलेवंथ का 2020 में होगा, उसके लिए पूरी कंप्लीटली आपको जो है अनअकैडमी हेल्प करने वाला है। आपका सिलेबस जो होगा टेस्ट का, यहाँ पे फिजिक्स का देख सकते हैं, नाइन्थ एंड टेंथ का जो सिलेबस होगा, केमिस्ट्री का, मैथमेटिक्स का सिलेबस देख लीजिए। इसी तरीके से पूरी कंप्लीटली जो है आपको यहाँ पे इलेवंथ का सिलेबस देख सकते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स का। तो पूरी तरीके से इनरोलमेंट जो है आपकी फ्री में होने वाली है। तो ये इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया है, सिंपली जो है आपको ज्वाइन होना बेहद ईजी है। इस तरीके से जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पर जाके क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक पेज खुलेगा। पेज पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो अपने क्लासेस के अनुसार जो इनरोलमेंट कर लेनी है, इनरोलमेंट आप तभी कर पाएंगे जब स्क्रीन पर शो हो रहा है कोड sikhe hindustan, इस कोड को इस्तेमाल करेंगे तभी आप इनरोलमेंट फ्री में कर सकेंगे। पूरी तरीके से टेस्ट में फ्री होने वाला है, यहाँ पे देख सकते हैं। प्राइजेज जो है इस तरीके से रखी गई है, यानी टॉप टू रैंकर्स को हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरीके से आप लोगों को मैंने बताया इस टेस्ट में आप तभी ज्वाइन हो सकते हैं जब इस कोड को इस्तेमाल करेंगे। तो इस कोड को इस्तेमाल करना ना भूलिएगा और इनरोलमेंट अभी कर लीजिए, क्योंकि बाद में ये जो है सीट्स आपकी लिमिटेड है। तो इसमें आप लोग जल्दी से जल्दी इनरोलमेंट कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है और कोड को इस्तेमाल करना ना भूलिए। तो ये इंग्लिश में देख लीजिए, इंग्लिश में जो आपका पहला लेटर आया है यहाँ पे देखिए आपका जो है इंक्वायरी लेटर है, इंक्वायरी लेटर को कर लीजिए। कंप्लेन लेटर आते हैं आपका, और वहीं बात करें तो कंप्लेन लेटर के बाद लेटर टू एडिटर कर लीजिए। यही है यहाँ पे जो आपको है लेटर में फाइव मार्क्स आपको पूरी कंप्लीट इंग्लिश में पक्के करेंगे। यहाँ पे देखिए पहला जो है ये आपका इंक्वायरी लेटर है, तो वहीं दूसरा कंप्लेन लेटर है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लेटर आपको दो है, जिनमें करने आपको एक है। यहाँ पे देखिए एनी अटेम्प्ट एनी वन आपको यहाँ पे इंटरनल चॉइसेस लेटर में देखने को मिल रहा है। उसी तरीके से अगला देख लीजिए, अगला जो है आपको यहाँ पे पैराग्राफ लिखना है। आपको इन द गिवन पैराग्राफ आपको जो है आफ्टर एनालाइज यानी कि राइट द एनालिसिस पैराग्राफ आपका राइटिंग आया है। यहाँ पे जो पाँच मार्क्स का आपका पैराग्राफ राइटिंग भी है, इसमें भी आपको यहाँ पे दो दिया गया है, जिनमें से आपको एक करना है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट आपका जो है इंग्लिश में लिटरेचर पार्ट होता है, जो पेपर का यानी पार्ट बी का टोटल थर्टी मार्क्स जो है आपका लिटरेचर कवर करता है। लिटरेचर के लिए एक चीज़ आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंटली सभी स्टूडेंट्स को मैं कहना चाहूँगा, यहाँ पे क्या करिए इंग्लिश की देखिए लिटरेचर में आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स लेने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। आप सारी इंग्लिश की जो बुक है यानी कि आपके सारे चैप्टर्स को, जो भी आपके चैप्टर जो है आपके रिमूव हो गए उनको छोड़कर जो भी चैप्टर्स है उनको इस तरीके से पढ़िए कि एज ए स्टोरी की तरह उन्हें पूरी तरीके से दिमाग में बैठा लीजिए, ताकि उससे जो भी क्वेश्चन आए आप लोग इजीली लिख सके। क्योंकि आपको जब स्टोरी पता होगा तो आप कोई भी क्वेश्चन आएंगे तो आप उनको जरूर से जरूर लिख सकेंगे। यहाँ पे देखिए किस्सा गौतमी जो है ये कई सारे क्वेश्चन जो यानी कि बात करें तो हर साल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है। और ये क्वेश्चन जो है इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये क्वेश्चन जो है इस चैप्टर से एक क्वेश्चन आपको बनता है वो किस्सा गौतमी से जरूर बनता है। वल्ली वाला चैप्टर हो गया तो इसमें भी कई सारे क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए कई सारे क्वेश्चन जो है नेकलेस चैप्टर से भी कई सारे क्वेश्चन बन जाते हैं, तो उनकी भी अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिए। और भी सभी आपको चैप्टर्स कर लीजिए। यहाँ से आपके जो है आपको कंप्लीटली जो है ग्रामर में यानी कि बात करें लिटरेचर में थर्टी मार्क्स आपके पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए मंडेला जो है यहाँ पे देखिए एक्सपीरियंस हो, बेलिंडा जो है ये भी आपको जो है यहाँ पे डायरी डायरी है वो भी कंप्लीटली कर लीजिए, यहाँ से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। एनी फ्रैंक जो है आपको यहाँ पे पूरी कंप्लीटली जो डायरी है यहाँ से आपको इस तरीके से भी क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। यानी कि बात करें तो पेपर में यहाँ पे जो फाइव मार्क्स का क्वेश्चन देख रहे हैं यहाँ पे भी जो आपको पूरी कंप्लीटली उस चैप्टर से क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है। ये भोली है, ये यानी भोली चैप्टर से भी कई सारे टू टू मार्क्स में भी देखने को मिल सकते हैं और आपको फाइव मार्क्स का लिटरेचर यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं सैंपल पेपर में दिया गया है।
तो इस तरीके से आप लोग पूरी कंप्लीटली आपको प्रैक्टिस करनी है। तो अभी के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद।